Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes channel. आज हम बनाने जा रहे हैं aloo tikki chaat, वो भी बिल्कुल मार्केट स्टाइल से, यानी जैसा आप मार्केट में खाते हैं बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरी, बिल्कुल वैसे ही हम घर में बनाएंगे, सेम टेस्ट और सेम फ्लेवर के साथ। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा किलो उबले हुए आलू लिए हैं। जब आप आलू उबालें, जब वो उबल जाएं, उसे बहुत ज़्यादा देर पानी में ना छोड़ें। ऐसा करने से वो पानी एब्जॉर्ब कर लेते हैं और फिर इन्हें निकाल कर हम ठंडा कर लेंगे। हमने इन्हें फ्रिज में रखकर ठंडा कर लिया है। अब हम इन्हें छिलका उतार कर इसे ग्रेट कर रहे हैं। ये हमने सारे आलूओं को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें पाँच चम्मच या पचास ग्राम अरारोट डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप अरारोट एक से दो चम्मच और डाल सकते हैं। और अब हम इसमें दो चम्मच ऑयल डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा टिक्की का बेसिक डो बन करके तैयार है। अब हम इसके लिए स्टफिंग की तैयारी करेंगे। स्टफिंग के लिए हमने यहाँ पर पाँच चम्मच मटर यानी पचास ग्राम मटर थे, इसे हमने खुला ही पाँच मिनट के लिए उबाल लिया है। ये फ्रोज़न मटर थे और फिर इन्हें हम छान लेंगे ताकि इनका सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। और ये पचास ग्राम चने की दाल थी जिसे हमने दो से तीन सीटी आने तक इसे उबालना है नमक डालकर। और ये देखिए हल्का सा दाना आपको फील होगा, इसे बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है और इसे भी हम छान लेंगे उबालने के बाद। अब हम एक बॉल ले लेंगे, इसमें हम सबसे पहले डाल रहे हैं छनी हुई उबली हुई चने की दाल। उसके बाद हम डालेंगे मटर जिसे हमने उबाल कर छान लिया था। अब हम इसमें डालेंगे पचास ग्राम पनीर जिसे हम हाथ से क्रश करके ही डाल देंगे। साथ ही इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और साथ साथ हल्का हल्का मैश भी कर देंगे। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच अरारोट डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये जो भी उसमें एक्स्ट्रा नमी होगी अरारोट सोख लेगा और आपकी जो टिक्की होगी वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी और टूटेगी भी नहीं। और ये हमारी स्टफिंग भी बन करके बिल्कुल तैयार है। और अब ये आलू का मिक्सचर भी तैयार है और स्टफिंग भी। हम आलू के मिक्सचर में से एक बड़ी सी लोई लेंगे, हाथ पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे पहले ही और इसे हाथ पर इस तरह से थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे। और अब हम इसके बीच में एक बड़ा चम्मच स्टफिंग का रखेंगे। इसे हल्का सा बीच में दबाएंगे स्टफिंग को ताकि ये फैले ना। और इसे चारों साइड से उठाते हुए अंदर की साइड हम इसे बंद कर देंगे, जैसे हम आलू का परांठा बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही। और इसे हाथों के बीच रोल करते हुए बिल्कुल टिक्की की शेप दे देंगे। हम बड़े साइज़ की टिक्की बना रहे हैं जैसी आपको मार्केट में मिलती है। और अगर हाथों पर ये थोड़ा सा चिपक रहा है आलू का जो मिक्सचर है तो आप थोड़ा सा अरारोट रख लें बोर्ड पर और उसकी हेल्प से इसे इस अच्छे से शेप दे दें प्रॉपर। और ये देखिए इसी तरह से हमने ये तीनों टिक्की तैयार कर ली हैं। और लोहे की नॉर्मल तवे पर हमने ऑयल पहले ही अच्छे से गर्म कर लिया है और अब हम इसमें एक एक करके ये टिक्कियाँ रख देंगे। और ऑयल थोड़ा ज़्यादा लग रहा है तो मैं यहाँ ऑयल कम कर रही हूँ।
और ये नीचे से अच्छे से सिक गई हैं। गैस का फ्लेम इस समय मीडियम टू हाई ही रखेंगे। अब हम इन्हें बहुत सावधानी से पलट देंगे। और ये देखिए दोनों साइड से अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। निकालते समय भी आप बहुत सावधानी रखें और टिक्की को एक कुछ सेकंड्स के लिए हम तवे पर रखेंगे ताकि इसमें से एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाएगा। ये देखिए बोर्ड पर हमारी तीनों टिक्की आ गई हैं। अब हम इन्हें हल्का सा प्रेस करेंगे। मैं इसे इससे प्रेस कर रही हूँ। अगर आपके पास ये टूल ना हो तो आप इसके ऊपर टिश्यू पेपर रखें और फिर हाथ से भी प्रेस कर सकते हैं। लेकिन आप ध्यान रखें टिश्यू पेपर ज़रूर रखें वरना आपका हाथ जल सकता है। और हमें इसे हल्का सा ही प्रेस करना होता है, बहुत ज़्यादा प्रेस ना करें वरना टिक्की टूट भी सकती है। हम इसे दोबारा फ्राई कर लेंगे और गैस इस समय जो गैस का फ्लेम है वो मीडियम टू हाई रखेंगे। और ये देखिए हमने इसे दोनों साइड पलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे और अब हम इससे aloo tikki चाट बनाएंगे। इसके लिए हम इसे पहले हल्का सा क्रश करेंगे हाथ से। ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी है और साथ ही गर्म भी। और इसके ऊपर थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर, तीन से चार बड़े चम्मच दही डालेंगे, अमचूर की खट्टी मीठी चटनी डालेंगे, धनिया पुदीना की चटनी डालेंगे। फिर से इसके ऊपर थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे। और ये दोनों चटनी भी आप सिर्फ पाँच से दस मिनट में तैयार कर सकते हैं। इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, प्लीज़ आप चेक कर सकते हैं। और लीजिए हमारी aloo tikki चाट बनकर के तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और कुरकुरी बनी है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नई वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें।